आज मैंने दाल पालक बनाया है, वो भी एकदम स्पेशल चटनी के साथ में। और यहाँ पर मैंने जो पालक ली है ना, वो मेरे घर के किचन गार्डन की है। तो यहाँ पर बहुत ही बढ़िया रेसिपी, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे चावल के साथ में, रोटी के साथ में खा सकते, बहुत ही बढ़िया रेसिपी। चलिए देखते इसे मैंने कैसे बनाया है। यहाँ पर मैंने डेढ़ कटोरी तुअर की अरहर की दाल ली है। इसे एक से डेढ़ घंटा पहले भिगा के रखा था। इससे पकने में आसानी होती है भिगा के रखने से। तो यहाँ पर तीन से चार पानी से अच्छे से धो लेंगे। धोकर यहाँ पर कुकर में रख दिया है। अब इसमें तीन से चार गिलास पानी डालेंगे और यहाँ पर हल्दी डाल देंगे, थोड़ा सा तेल डाल देंगे। अब यहाँ पर कुकर का ढक्कन लगाकर इसे तीन से चार सीटियाँ देकर उबाल लेंगे। यहाँ पर गैस पर चढ़ाने के बाद में कुकर, अब यहाँ पर ये जो पालक है ना, इसे धो लिया है मैंने बहुत अच्छे से। तो यहाँ पर धोने के बाद में इसे कट कर लेंगे, बारीक बारीक कट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मेरे किचन गार्डन की है, बहुत ही फ्रेश है और बहुत ही मतलब अच्छी है, केमिकल फ्री है। तो घर की है तो केमिकल फ्री है। तो यहाँ पर इसे बारीक बारीक कट कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर पालक कट हो चुकी है। अब यहाँ पर मैंने प्याज भी तोड़ लिए हैं, काट लिए हैं। जो प्याज लगाए थे ना मैंने, उसकी हरी पत्तियाँ तोड़ दी है। तो यहाँ पर इसे इसे भी बारीक बारीक कट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए प्याज मैंने अच्छे से बारीक से कट कर दिया है। अब यहाँ पर तीन टमाटर लेंगे। इसका जो ये डंडल वाला हिस्सा है ना, वो निकाल लेंगे और इसे भी रफली चॉप कर लेंगे। इसे मैं चॉप करूँगी। तो यहाँ पर मैंने रफली चॉप कर लिया है। अब यहाँ पर चॉपर में डालकर इसे अच्छे से चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है। आप इसे मिक्सर पॉट में भी बारीक कर सकते हैं। तो यहाँ पर टमाटर चॉप होने के बाद में देखिए बहुत ही बारीक चॉप हुए हैं। अब चलिए दाल बघारते हैं। तो यहाँ गैस पर यहाँ पर एक बर्तन चढ़ा दिया है, उसमें डाल देंगे तेल। तेल यहाँ पर गर्म हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे तेज़पत्ता। अब तेज़पत्ता डालने के बाद में इसे सूखे मसाले डालेंगे। यहाँ पर मैंने जीरा लिया है, राई दाना लिया है, खड़ा धनिया लिया है, सौंफ ली है, अजवाइन ली है। आप इससे भी ज़्यादा मसाले ले सकते हैं। तो यहाँ पर ये साबुत मसाले, इसे मैंने कूटा वगैरह बिल्कुल नहीं है। मसाले होने के बाद में हरी प्याज डाल देंगे। देखिए इसका कलर कितना हरा हरा है, बहुत ही बढ़िया है। तो यहाँ पर देखिए प्याज होने के बाद में अब इसमें डाल देंगे दो सूखी मिर्चियाँ, दो से तीन सूखी मिर्चियाँ डाल दी है। अब इसमें डाल देंगे लहसुन। लहसुन यहाँ पर ऐसे आ, मतलब एकदम ऐसे कड़क फ्राई नहीं होने देना है, ऐसे कच्चा कच्चा ही रखना है। इससे फ्लेवर्स दाल के है ना बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स करने के बाद में, अच्छे से मसाले होने के बाद में अब इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पर अदरक का पेस्ट डाला है मैंने। अब यहाँ पर इसे भून लेंगे।
तो यहाँ पर अदरक लहसुन डालने के बाद में बहुत अच्छे से भून लिया है मैंने, इसका कच्चापन निकाल लेना। यहाँ पर सभी मसाले बहुत अच्छे से भून देना है। तो यहाँ पर देखिए अभी से इसका कलर कितना बढ़िया आया है। जब ये दाल पालक बन के रेडी होंगी ना तो एकदम बढ़िया दिखेंगी, यूनिक रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर सभी मसाले बहुत अच्छे से भूनने के बाद में इस स्टेज पे हम डाल देंगे पालक। पालक डाल दी है मैंने, पालक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बारीक बारीक पालक काटी है। तो यहाँ पर डालने के बाद में बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है। पालक का कच्चापन निकले तक हम इसे भुनेंगे धीमी आंच पर। तो यहाँ पर देखिए मिक्स हो चुकी है, अभी धीमी आंच पर इसे हम पकाएं। आप इससे भी ज़्यादा पालक डाल सकते हैं। तो यहाँ पर पालक भुनने के बाद में इसका मॉइस्चर ख़त्म होने के बाद में इसमें दो चम्मच मिर्ची पाउडर डाल दिया है। नमक डाल देंगे, हल्दी डाल देंगे, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाला है मैंने। अब यहाँ पर ये सभी चीज़ें बहुत अच्छे से भून लेना है और गैस की फ्लेम धीमी रखना है। अब यहाँ पर सभी मसाले बहुत अच्छे से भूनने के बाद में अब इसमें डाल देंगे जो हमने तीन टमाटर चॉप करके रखे थे ना, वो डाल देंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने टमाटर डाल दिए हैं। अब यहाँ पर बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को बहुत अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पर देखिए भूनते भूनते ही टमाटर यहाँ पर पकना शुरू हो चुके हैं। और यहाँ पर देखिए बहुत बढ़िया भी कलर आया है, कितना बढ़िया है। तो यहाँ पर टमाटर बहुत अच्छे से भूनने के बाद में चलिए दाल चेक कर लेते हैं। तो दाल यहाँ पर देखिए हमारी पक चुकी है। अब यहाँ पर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर दाल ना बहुत अच्छे से पक चुकी है। अब यहाँ पर दाल घुटने का मैशर का यूज़ नहीं करना है, चम्मच से ही हम इसे बारीक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मिलाते मिलाते ही बहुत अच्छे से दाल बारीक हो चुकी है। चलिए अभी मसाले में डालते हैं। तो यहाँ पर मसाला बहुत अच्छे से भून कर हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे दाल, दाल डाल देंगे। तो यहाँ पर दाल मैंने डाल दी है। डालने के बाद में बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए यहाँ पर इसका कलर, आप ये दाल पालक एक बार बनाएंगे ना तो बार बार बनाकर खाएंगे, बहुत ही बढ़िया है। तो यहाँ पर दाल डालने के बाद में इसे मिक्स कर देंगे। यहाँ पर मैं ज़्यादा पतली नहीं करूँगी। तो यहाँ पर इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी, हरा धनिया डाल देंगे और यहाँ पर मिक्स कर देंगे और यहाँ पर इसे एक उबाल आने देंगे।
तो यहाँ पर देखिए इसे एक उबाल आ चुका है। चलिए इस दाल पालक के डेगची को मैंने साइड वाले गैस में रख दिया है। धीरे धीरे उबाल आने के लिए धीमी आंच पर। चलिए हम ठेचा बनाते हैं, चटनी बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने तीन टमाटर लिए हैं और छः से सात हरी मिर्चियाँ ली है। यहाँ पर तवा रख देंगे गैस पर, उसमें एक से डेढ़ चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल देंगे या फिर कोई भी जो आप खाते हैं वो डाल सकते हैं। यहाँ पर तेल गर्म होने के बाद में जो प्याज सॉरी टमाटर और मिर्ची है ना, वो डाल देंगे। यहाँ पर डालने के बाद में इसे मिक्स कर देंगे। यहाँ पर देखिए मैंने इसे मिक्स कर दिया है और गैस की फ्लेम धीमी रखिए। यहाँ पर इसे बहुत अच्छे से भून लेंगे। अब यहाँ पर इसमें डाल देंगे लहसुन की कलियाँ या फिर पेस्ट भी डाल सकते हैं। यहाँ पर अदरक का पेस्ट भी डाल देंगे आधा चम्मच और यहाँ पर बहुत अच्छे से भून लेंगे। टमाटर मिर्ची सॉफ्ट होते तक हम इसे भूनेंगे। तो यहाँ पर देखिए टमाटर मिर्ची बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। मिक्सर पॉट में निकाल कर इसे पीस लेंगे ठंडा होने के बाद में। अब यहाँ पर एक बर्तन रख दिया है, छोटा सा बर्तन, तड़का पैन। इसमें तेल डाल दिया है, इसमें सौंफ डाल देंगे और राई दाना डाल देंगे। अब यहाँ पर हरा धनिया डाल देंगे और मटर के दाने डाल देंगे। फ्रेश मटर है ये, तो उसके दाने डाल देंगे। अब यहाँ पर देखिए इसे हल्का हल्का सा भून लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हल्का हल्का सा भून लिया है मैंने। अब यहाँ पर जो हरा धनिया है ना, वो भी अच्छे से फ्राई हो चुका है और मटर भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इसी स्टेज पे हम ये जो प्याज टमाटर और मिर्ची की जो चटनी है ना, वो डाल देंगे। तो यहाँ पर डालने के बाद में बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मिक्स करने के बाद में मैंने जो टमाटर मिर्ची पीसी ना, तभी मैंने ये डाली थी हल्दी और नमक। अब यहाँ पर देखिए हमारी चटनी, हमारा ठेचा यहाँ पर रेडी हो चुका है। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। इसे आप रोटी के साथ में, चावल के साथ में खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया है। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक बार बनाएंगे ना तो बार बार बनाकर खाएंगे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।